हेलो एवरीवन, स्वागत है एक और नए वीडियो में, जिसके माध्यम से हम आपको बताने वाले हैं कि कैसे आप पोस्ट ऑफिस सेविंग स्कीम्स जैसे कि public provident fund, post office saving account, Sukanya Samriddhi खाता और भी Post Office Schemes का ईजिली बैलेंस या Mini-Statement Online कैसे प्राप्त करेंगे, इससे रिलेटेड पूरी जानकारी देने वाले हैं। तो बने रहिए इस वीडियो के लास्ट तक। पहले हम अपने गूगल में टाइप करेंगे India Post. नेक्स्ट हम इसे सेलेक्ट कर देंगे। देखिए India Post का जो ऑफिशियल वेबसाइट है India post dot G O V dot in. Next हम इसे सेलेक्ट कर लेंगे। अब आप देख सकते हैं कि India Post के ऑफिशियल वेबसाइट का होम स्क्रीन ओपन हो गया। नेक्स्ट अप साइड में थ्री स्ट्रेट लाइन दिया हुआ है। नेक्स्ट हम उसे सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपके India Post के ऑफिशियल वेबसाइट का मेन्यू बार ओपन हो गया और डाउन साइड एक ऑप्शन है बैंकिंग एंड रिमिटेंस। नेक्स्ट हम इसे सेलेक्ट करेंगे। देखिए अब यहाँ पर आपके पास एक और ऑप्शन है कि ई पासबुक। नेक्स्ट हम इसे सेलेक्ट कर लेंगे और यहाँ पर बोला जा रहा है कि एक न्यू पेज पे रीडायरेक्ट किया जा रहा है। नेक्स्ट हम ओके को सेलेक्ट कर लेंगे और आपके सामने एक न्यू पेज ओपन हो गया। देखिए अगर आपका ये पेज डेस्कटॉप साइड में ओपन नहीं हो रहा है मोबाइल में तो ईजिली आप इसे डेस्कटॉप साइड में ओपन कर लें, अदरवाइज आपको बैलेंस देखने में प्रॉब्लम का सामना करना पड़ सकता है। नेक्स्ट मैं बेटर रिकॉर्डिंग के लिए मैं अपने मोबाइल को रोटेट कर देता हूँ। नेक्स्ट हम डाउन साइड स्क्रॉल करेंगे। देखिए यहाँ पर दिया हुआ है click here for POSB Seva e passbook. Next हम इसे सेलेक्ट करेंगे। नेक्स्ट यहाँ पर ओके को क्लिक कर लेंगे। देखिए अब हम डाउन साइड स्क्रॉल करेंगे। यहाँ पर दिया हुआ है post office services POSB Seva view account balance and e passbook functionally for POSB accounts. Next हम यहाँ पर लॉगिन करेंगे। कोई भी मोबाइल नंबर आप यहाँ पर फिल कर लेंगे और जो कैप्चा दिया हुआ है उस कैप्चा को भी यहाँ फिल करके लॉगिन को सेलेक्ट करेंगे। नेक्स्ट हम लॉगिन को सेलेक्ट कर लेंगे। देखिए जो आप मोबाइल नंबर फिल किए हैं उस मोबाइल नंबर पे सिक्स डिजिट का ओटीपी जाएगा। नेक्स्ट हम उस ओटीपी को यहाँ पर फिल कर लेंगे। नेक्स्ट हम सबमिट को सेलेक्ट कर लेंगे। देखिए अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि दिया हुआ है welcome to post office services POSB Seva. Next हम यहाँ पर दिया हुआ है POSB ई पासबुक के नीचे क्लिक here. अब हम उसे सेलेक्ट कर लेंगे।
देखिए यहाँ पर जो भी डिटेल्स मांगे जा रहे हैं उन सारे डिटेल्स को फिल कर लेंगे। देखिए फर्स्ट दिया हुआ है स्कीम टाइप, जिस तरह का आपका पोस्ट ऑफिस स्कीम है उसके इच्छा अनुसार आप यहाँ पर अपने स्कीम को सेलेक्ट कर लेंगे। तो मैं आपके सामने पोस्ट ऑफिस सेविंग अकाउंट का बैलेंस दिखाने वाला हूँ। तो नेक्स्ट मैं पोस्ट ऑफिस सेविंग अकाउंट को सेलेक्ट कर लूँगा। नेक्स्ट यहाँ पर हम अपना अकाउंट नंबर फिल करेंगे और जिस मोबाइल नंबर से हमारा post office saving account registered है उस मोबाइल नंबर को फिल कर लेंगे और साइड में जो कैप्चा दिया हुआ है उस कैप्चा को भी वहाँ पर हम फिल कर लेंगे और डाउन साइड जो कंटिन्यू का सेक्शन दिया हुआ है उसे हम सेलेक्ट करेंगे। तो देखिए जो आपका मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है आपके POSB account से उस पे सिक्स डिजिट का ओटीपी जाएगा। नेक्स्ट हम उस ओटीपी को यहाँ पर फिल कर लेंगे और डाउन साइड वेरीफाई को सेलेक्ट करेंगे। देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपके अकाउंट से रिलेटेड होम पेज ओपन हो गया है। नेक्स्ट हम डाउन साइड स्क्रॉल करेंगे। देखिए यहाँ पर दिया हुआ है दो ऑप्शन, बैलेंस इंक्वायरी और सेकंड है Mini-Statement. नेक्स्ट हम बैलेंस इंक्वायरी को सेलेक्ट करेंगे। देखिए यहाँ से आप इजीली देख सकते हैं कि आपके पोस्ट ऑफिस सेविंग अकाउंट में कितना बैलेंस है, जिसे आप यहाँ पर इजीली देख सकते हैं। नेक्स्ट हम गो बैक को सेलेक्ट करेंगे। अब हम Mini-Statement को सेलेक्ट कर लेंगे। देखिए अब आप यहीं से अपने पोस्ट ऑफिस सेविंग अकाउंट का Mini-Statement डाउनलोड भी कर सकते हैं। अदरवाइज यहीं से आप अपने Mini-Statement से रिलेटेड पूरा डिटेल्स प्राप्त कर सकते हैं कि कितना बैलेंस था, कितना ब्याज बढ़ा हुआ है, सारी डिटेल्स आप अपने पोस्ट ऑफिस सेविंग स्कीम्स का यहीं से प्राप्त कर सकते हैं और इस Mini-Statement को ईजिली आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। नेक्स्ट हम डाउनलोड को सेलेक्ट करेंगे। देखिए अब यहाँ से हम किसी भी फाइल के थ्रू इसे हम ओपन कर लेंगे। देखिए अब हम इजीली देख सकते हैं कि अपने अकाउंट का Mini-Statement. एट लास्ट अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें और अधिक से अधिक शेयर करें। So thanks for watching this video.